नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश मौसम चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एक तरफ देश में भारी भयंकर गर्मी के साथ 50 डिग्री से ऊपर तापमान जा रहा है, तो दूसरी तरफ दोस्तों बंगाल की खाड़ी में बने चक्रवात का कहर देखने को मिल रहा है। तो कैसा रहेगा मध्य प्रदेश का मौसम? मध्य प्रदेश में अगले चौबीस घंटों के दौरान क्या बरसात होगी या गर्मी से राहत मिलेगी और कब मानसून की एंट्री होगी, एकदम सही जानकारी, सटीक जानकारी इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा। अगर आप भी जबलपुर, कटनी, भोपाल, सीधी, बड़वानी, ग्वालियर, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, शाजापुर, विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, होशंगाबाद समेत पूरे मध्य प्रदेश में रहते हैं तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप किस जिले, गांव क्षेत्र में रहते हैं मध्य प्रदेश के। तो मौसम विभाग की मान तो पूरे के पूरे मध्य प्रदेश में गर्मी का कहर बढ़ता जा रहा है। नौतपा के दूसरे दिन के साथ ही इसी बीच प्रदेश के दस जिलों में लू को लेकर अलर्ट है। वहीं नौतपा के पहले दिन इक्कीस जिलों में अधिकतम तापमान चालीस डिग्री के पार चला गया। यानी कि दोस्तों आप सभी को पता होगा पच्चीस तारीख से नौतपा की शुरुआत हुई थी, यानी नौ दिन के लिए सबसे ज्यादा गर्मी देखने को मिलती है और खंडवा, खरगोन, शाजापुर में सबसे ज्यादा गर्मी रही। तापमान पैंतालीस पॉइंट पांच के करीब भी पहुंच चुका है कुछ कुछ जगहों पर और इन जिलों में तो रेड अलर्ट जारी कर दिया गर्मी को लेकर। मौसम विभाग की मान तो लू को लेकर रेड अलर्ट है। राजगढ़, मुरैना, श्योपुर कला, मुरैना, निवाड़ी, टीकमगढ़, नीमच, मंदसौर, रतलाम, उज्जैन, आगर मालवा, राजगढ़ शामिल है। वहीं मौसम विभाग की मान तो ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया। यहां पर बताया जा रहा कि झाबुआ, भिंड, ग्वालियर, दतिया, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, सागर, दमोह, छतरपुर, पन्ना, शाजापुर, देवास, खंडवा, खरगोन, इंदौर, बड़वानी, धार, अलीराजपुर, झाबुआ शामिल है। इन जगहों पर, इन भागों पर विदिशा, सीहोर, नरसिंहपुर, रायसेन, उमरिया जिले में येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। प्रदेश के ज्यादातर शहरों में दोस्तों यहाँ पर तापमान चढ़ा हुआ है, लेकिन पचमढ़ी में फिलहाल राहत है। मौसम विभाग की मान तो अधिकतर तापमान जो ना छत्तीस पॉइंट चार डिग्री के करीब भी दर्ज किया गया है पचमढ़ी में। वही मौसम विशेषज्ञों की माने तो विभिन्न हिस्सों में जो ना आसपास के इलाकों पर बादल है और गर्मी के तीखे तेवर रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। मौसम विभाग की माने तो भोपाल में भी बयालीस पॉइंट नौ के करीब, इंदौर में तैंतालीस पॉइंट तीन डिग्री और यहाँ पर ग्वालियर में तैंतालीस पॉइंट नौ, जबलपुर में इकतालीस पॉइंट एक, उज्जैन में चवालीस, साथ में कुछ छब्बीस जिलों में तापमान जो है यहाँ पर चालीस के ऊपर चला गया। यानी कि दोस्तों आधे से ज्यादा मध्य प्रदेश में भारी भयंकर गर्मी के प्रकोप के साथ जूझ रहे हैं। साथ में यहाँ पर गर्मी के दौरान घर से बाहर नहीं निकलने की सलाह दी गई दोस्तों, जितना हो सके अधिक से अधिक मात्रा में पानी पीजिए और यहाँ पर दोपहर ग्यारह बजे से लेकर तीन बजे चार बजे तक घर से बाहर नहीं निकलने की सलाह है, क्योंकि ये दोस्तों गर्मी जो है ना जानलेवा साबित हो सकती है, इसलिए अपने और अपने परिवार का ध्यान जरूर रखिएगा। वही दोस्तों खास करके बच्चे और बुजुर्गों पर भी विशेष रूप से ध्यान जरूर रखें, क्योंकि गर्मी के दौरान दोस्तों यहाँ पर भी जो ना लू लगने का खतरा बढ़ सकता है। वही मौसम विभाग की मान तो आने वाले दिनों में परिवर्तन होने के साथ बादलों के वजह के साथ यहाँ पर दोस्तों आसपास के इलाकों का मौसम बदलेगा। अगले चौबीस घंटों के दौरान तीव्र लू चलेगी। राजगढ़, आगर मालवा, मंदसौर, नीमच, गुना, दतिया, श्योपुर कला, मुरैना, निवाड़ी में तीव्र लू चलेगी और यहाँ पर विदिशा, रायसेन, सीहोर, भोपाल, धार, इंदौर, रतलाम, उज्जैन, देवास, शाजापुर, अशोकनगर, शिवपुरी, ग्वालियर, भिंड, नरसिंहपुर, सागर, छतरपुर, टीकमगढ़ में भी दोस्तों गर्मी के तीखे तेवर है। वही दोस्तों ग्वालियर, शिवपुरी और यहाँ पर ग्वालियर, दतिया, भिंड, मुरैना, श्योपुर कला समेत गर्मी के तीखे तेवर बढ़ते जा रहे हैं। आने वाले दिनों में और गर्मी बढ़ेगी। प्रदेश में भीषण गर्मी को देखते हुए मौसम विभाग का बताया कि दोस्तों जितना हो सके सतर्क रहे।
ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया है, रेड अलर्ट भी जारी किया गया है भारी भयंकर गर्मी के साथ। अब दोस्तों आप लोग सोच रहे हैं सिर्फ गर्मी की न्यूज़ हो गई, बारिश की न्यूज़ है कब है, कब मानसून की एंट्री होगी, तो मैं आप सभी को बता दूं यहाँ पर केरल में मानसून एक से तीन जून के आसपास एंट्री लेगा। जी हाँ दोस्तों, लगभग इकतीस मई से लेकर एक दो तीन जून तक केरल में पूरी तरह से मानसून सक्रिय होते हुए आगे बढ़ेगा और मध्य प्रदेश आते आते इसको दस से पंद्रह दिन लग जाते हैं, जो कि सोलह जून से लेकर इक्कीस जून, सोलह से इक्कीस जून के आसपास मध्य प्रदेश में मानसून की एंट्री हो सकती है। उसके बाद झमाझम बरसात की गतिविधियों को लेकर दोस्तों अलर्ट देखने को मिलेगा। उससे पहले प्री मानसून की गतिविधियां हो जाएगी, लेकिन दो जून तक तो दोस्तों मध्य प्रदेश में ज्यादातर इलाकों पर गर्मी के तीखे तेवर है। हो सकता है दोस्तों जून की शुरुआत के साथ मौसम बदल जाए, लेकिन अट्ठाईस तारीख तक तो गर्मी को लेकर चेतावनी भी जारी की गई है। साथ में भोपाल में भी गर्मी के तीखे तेवर, उतार चढ़ाव जारी, तापमान में इजाफा है। जबलपुर, कटनी, भोपाल, सीधी, बड़वानी, ग्वालियर समेत आसपास के इलाकों पर बयालीस तैंतालीस के आसपास जा रहा है और नौतपा की शुरुआत के साथ गर्मी और ज्यादा बढ़ रही है। अब दोस्तों रात में भी गर्मी के तीखे तेवर है। जी हाँ दोस्तों, दिन में तो गर्मी पड़ रही है, रात में उज्जैन में इकतीस पॉइंट दो डिग्री, सतना में तीस पॉइंट एक, सीधी में तीस पॉइंट दो, दमोह में तीस पॉइंट छह, खजुराहो में इकतीस, टीकमगढ़ में तीस पॉइंट तीन, सागर में तीस पॉइंट दो, रतलाम में तीस के करीब तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा है। भारी भयंकर गर्मी के साथ मिला जुला मौसम भी रिकॉर्ड किया जा रहा है। आने वाले दिनों में और भी ज्यादा उतार चढ़ाव जारी रहेगा और परिवर्तन होने के साथ बादलों की वजह के साथ और भी ज्यादा बड़वानी, ग्वालियर समेत आसपास के इलाकों पर गर्मी बढ़ते हुए नजर आएगी। आप किस जिले, गांव या क्षेत्र में रहते हैं मध्य प्रदेश के और आपके यहाँ पर गर्मी के तीखे तेवर पड़ रहे कि नहीं, कमेंट करके जरूर बताना। इसी के साथ दोस्तों एक एक जिले की बात की जाए पूरे मध्य प्रदेश की, तो जबलपुर में रात के समय अट्ठाईस, उनतीस, तीस और दिन में इकतालीस, बयालीस के करीब तापमान है। भारी भयंकर गर्मी के तीखे तेवर और साथ में तापमान में इजाफा देखने को मिल रहा है। कटनी में अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस रात के समय दिन में इकतालीस, बयालीस, तैंतालीस, पांच से सात दिन भारी भयंकर गर्मी का प्रकोप रहेगा। उतार चढ़ाव जारी और तापमान में इजाफा होते हुए नजर आएगा और बादलों की वजह के साथ गर्मी का प्रकोप रहेगा। मौसम विभाग की मान तो यहाँ पर पूरे के पूरे भोपाल में जो है इकतीस बत्तीस रात के समय, तो दिन के समय मौसम में बदलाव होगा, उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ चार दिन इकतालीस के आसपास तापमान रहेगा। बादल भी छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव और गर्मी के प्रकोप भी देखने को मिल सकता है। यहाँ पर सीधी की बात करें तो उनतीस तीस रात के समय दिन में इकतालीस बयालीस के करीब तापमान रहेगा, बादल भी छाएंगे, गर्मी के तीखे तेवर उतार चढ़ाव जारी रहेगा। बड़वानी में रात के समय उनतीस तीस इकतीस तो दिन में इकतालीस के आसपास तापमान रहेगा, बादल भी छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, गर्मी के तीखे तेवर है, उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ परिवर्तन भी होगा। ग्वालियर में दोस्तों बत्तीस सैंतीस रात के समय दिन में पैंतालीस छियालीस तक तापमान जा सकता है। पूरे पांच दिन तक गर्मी का प्रकोप रहेगा, तापमान में इजाफा, उतार चढ़ाव जारी और गर्मी के तीखे तेवर है। धार की बात करें तो सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में दोस्तों बूंदाबूंदी जारी है, लेकिन आने वाले दिनों में गर्मी बढ़ेगी, इकतालीस के आसपास तापमान जा सकता है। यहाँ पर दोस्तों उज्जैन की बात करें तो उनतीस तीस रात के समय दिन में इकतालीस बयालीस के करीब तापमान रहेगा। चार दिन भारी भयंकर गर्मी का प्रकोप, उतार चढ़ाव जारी और मौसम में यहाँ पर बदलाव होते हुए नजर आएगा। हरदा की बात करें तो इकतीस बत्तीस रात के समय तो दिन के समय इकतालीस बयालीस के करीब तापमान है, गर्मी के तीखे तेवर उतार चढ़ाव जारी और भारी भयंकर गर्मी का प्रकोप रहेगा। शिवपुरी में दोस्तों रात के समय इकतीस बत्तीस तैंतीस तो दिन के समय तैंतालीस चवालीस के करीब तापमान जाएगा, भारी भयंकर गर्मी का प्रकोप रहेगा, उतार चढ़ाव जारी और मौसम में बदलाव होते हुए भी नजर आएगा। मंदसौर में दोस्तों तीस इकतीस रात के समय दिन में बयालीस तैंतालीस भारी भयंकर गर्मी के तीखे तेवर है। रायसेन में तीस इकतीस बत्तीस तैंतीस रात के समय दिन में बयालीस तैंतालीस भारी गर्मी का प्रकोप रहेगा। इसी के साथ दोस्तों शाजापुर में इकतीस बत्तीस तैंतीस चौंतीस रात के समय दिन में बयालीस तैंतालीस और यहाँ पर लगभग दोस्तों दो दिन तक और भी ज्यादा गर्मी के तीखे तेवर देखने को मिल सकते हैं। विदिशा में इकतीस बत्तीस रात के समय तो दिन में तैंतालीस के आसपास तापमान रहेगा। गर्मी के तीखे तेवर उतार चढ़ाव जारी और तापमान में इजाफा होते हुए नजर आ रहा है। श्योपुर में बत्तीस तैंतीस रात के समय तो दिन के समय जो ना और भी ज्यादा गर्मी पड़ेगी, उतार चढ़ाव जारी और तापमान में इजाफा होने के साथ पैंतालीस के आसपास तापमान जा सकता है। अशोकनगर में तीस इकतीस रात के समय दिन में तैंतालीस के आसपास तापमान रहेगा, भारी भयंकर गर्मी का प्रकोप रहेगा। सतना में अट्ठाईस उनतीस तीस रात के समय दिन में बयालीस तैंतालीस के करीब तापमान रहेगा, भारी भयंकर गर्मी का प्रकोप है। गुना की बात करें तो उनतीस तीस रात के समय दिन में बयालीस तैंतालीस भारी भयंकर गर्मी का प्रकोप रहेगा। इसी के साथ खंडवा में उनतीस तीस बत्तीस रात के समय दिन में चालीस इकतालीस भारी भयंकर गर्मी का प्रकोप है। यहाँ पर डिंडोरी की बात करें तो पच्चीस छब्बीस सत्ताईस रात के समय दिन में अड़तीस इकतालीस के करीब तापमान रहेगा, भारी भयंकर गर्मी का प्रकोप है, तापमान में इजाफा उतार चढ़ाव जारी और मौसम मिला जुला रहने के आसार है। इसी के साथ दोस्तों होशंगाबाद में तीस इकतीस रात के समय तो दिन के समय जो ना बयालीस के आसपास तापमान रहेगा, भारी भयंकर गर्मी का प्रकोप रहेगा, उतार चढ़ाव जारी और मौसम में बदलाव के साथ मौसम मिला जुला भी रह सकता है। यहाँ पर बताया जा रहा कि पूरे सिंगरौली में उनतीस तीस रात के समय तो दिन के समय चालीस इकतालीस के करीब तापमान रहेगा, बादल भी छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और गर्मी के तीखे तेवर रहेंगे। मौसम विभाग की मान तो उमरिया में सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस रात के समय तो दिन के समय मौसम में बदलाव उतार चढ़ाव जारी और गर्मी के तीखे तेवर और तापमान में इजाफा होते हुए नजर आ रहा है। यहाँ पर मौसम विभाग की मान तो पूरे के पूरे जो ना रतलाम का मौसम बदल रहा है, उतार चढ़ाव जारी, गर्मी के तीखे तेवर है और चालीस के आसपास तापमान रह सकता है और बादल छाए रहने के साथ गर्मी बढ़ते हुए नजर आ रही है। इसी के साथ दोस्तों मौसम विभाग की मान तो पूरे के पूरे जो ना यहाँ पर राजगढ़ में बत्तीस तैंतीस रात के समय तो दिन के समय बादल भी छाए रहेंगे, उतार चढ़ाव जारी है, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और चौवालीस बयालीस तक तापमान जा सकता है। देवास में उनतीस तीस बत्तीस रात के समय तो दिन के समय जो ना गर्मी के तीखे तेवर उतार चढ़ाव जारी रहेगा, बादल भी छाए रहेंगे, उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ परिवर्तन होगा। मौसम विभाग की मान तो पूरे के पूरे छतरपुर में जो ना मौसम बदलेगा, उनतीस तीस रात के समय दिन में तैंतालीस के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाए रहेंगे, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और मौसम गर्म रहते हुए नजर आएगा। यहाँ पर बताया जा रहा है कि अलीराजपुर में अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में सैंतीस अड़तीस उनचालीस के आसपास तापमान रहेगा, गर्मी के तीखे तेवर रिकॉर्ड किया जा सकते हैं। बुरहानपुर में उनतीस तीस रात के समय दिन में इकतालीस बयालीस बादल छाएंगे, गर्मी के तीखे तेवर है। भिंड में तीस इकतीस बत्तीस रात के समय दिन में पैंतालीस छियालीस तक तापमान जाएगा, बादल छाए रहेंगे। सागर में उनतीस तीस बत्तीस रात के समय दिन में इकतालीस बयालीस सात दिन बादल छाए रहेंगे, उतार चढ़ाव जारी। नीमच में इकतीस बत्तीस तैंतीस रात के समय दिन में तैंतालीस के आसपास तापमान रहेगा, बादल भी छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है। दतिया में उनतीस तीस बत्तीस रात के समय दिन में पैंतालीस छियालीस तक तापमान जाएगा, गर्मी के तीखे तेवर है। पन्ना की बात करें तो इकतीस बत्तीस तैंतीस रात के समय दिन में बयालीस तैंतालीस के आसपास तापमान रहेगा, गर्मी के तीखे तेवर है। सीहोर में इकतीस बत्तीस तैंतीस रात के समय दिन में बयालीस के आसपास तापमान रहेगा, गर्मी पड़ेगी। रीवा में उनतीस तीस इकतीस रात के समय दिन में इकतालीस बयालीस तैंतालीस गर्मी के तीखे तेवर है। सिवनी में अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस रात के समय दिन में चालीस के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाएंगे। शहडोल में सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में इकतालीस बयालीस गर्मी के तीखे तेवर है। दमोह की बात करें तो उनतीस तीस बत्तीस रात के समय दिन में चौवालीस के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाएंगे। टीकमगढ़ में अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस रात के समय दिन के समय चौवालीस बयालीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे। झाबुआ की बात की जाए तो झाबुआ में अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में चालीस इकतालीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी। इंदौर में उनतीस तीस इकतीस रात के समय दिन में इकतालीस बयालीस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे। मुरैना में उनतीस, तीस, इकतीस रात के समय दिन में छियालीस, सैंतालीस तक तापमान जा सकता है, बादल भी चरेंगे। अगले चौबीस घंटों के दौरान गर्मी के तीखे तेवर है। तो ये था पूरे मध्य प्रदेश का मौसम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।